एक बात सुनाओं मैं ममता की बात सुनाओं बरंदावन में एक महात्मा घूमते थे जिने देखकर लोग कहते थे जज सहाब आ रहे हैं, जज सहाब आ रहे हैं तीस वर्ष पुरा नहीं गटना है तो एक संत से किसी ने पूचा कि इनको जज साहब क्यों कहती है तो काया कि ये साधू अब हो गए है पहले जज थे पुराना नाम अभी भी चल रहा है तो ये साधू क्यों हुए काय ये दक्षिन भारत में एक छोटी सी जगह थी लोक अदालत की तरह वहां ये जज थे एक गाओं में एक बड़ा सीधा सरलाद्मी रहता था उसका नाम था भोला भोला नाम तो लोगों ने रख दिया था क्योंकि वो राम जी के अलावा किसी को जानती नहीं था नान्यम जाने नहीं वो जाने न जाने गाओं में रगुनाद जी का मंदिर था और भोला केवट जाती का था सामान ने परिष्ठी थी पर उससे जब कोई पूँचता कि केवट भीया भोले वो बात कैसी है तो कहता रगुनात जी जाने मैं तो कुछ नहीं जानता दो बेटे एक बेटी बेटी विवाह के योग्य हुई बेटों ने कहा कि पिता जी यहां के जो धनी सेठें उनसे करज ले लिया जाए बेहन का विवाह होका होने के बाद हम लोग कमाएंगे रुप्या चुका दिया जाएगा केवट गया सेठे जी ने वियाज की सामान दर जो लेते थे वो तैकी लिखा पड़ी हुई रुप्या ले आए बिवा हुआ बेटी का बेटी विदा हुई ससुराल को और केवट ने घर छोड़ दिया गाओं में रगुनाद जी का मंदिर था वहीं रहने लगा सब के ममता ताग बतोरी मम पद मनही बाधी बरडोरी बेटों ने कमाई करके पैसा दिया केवट लोटाने के लिए गया सेथ ली के पास सेथ जी ने रुपया ले लिया भी आज ले लिया रसीद लिख कर दे दी कि पाई पाई से पैसा मिला और का केवट पढ़ो क्या लिखा है केवट बोला रगुनाद जी जाने मैं तो कुछ नहीं जानता क्या लिखा सेट जी के मन में पाप आया किसे दुबारा पैसा लिया जा सकता है तो बोले ये कागज हमें दे दो तुम जरा पानी ले आओ वो एक गिलास पानी लेने गया सेट जी ने वो रसी छिपा के रख ले फाड़ते तो शक होता एक कागज पर ऐसी कुछ लिख कर दे दिया वो लिए तुमारी रसी केवट ले गया रगुनाद जी के चरणों में रख कर जिस कमरे भी रहता था वहां रख दे और अपना राम जी से मतलब सबके ममता ताग बटोरी मंपद मनही बाधे बरटोरी सेट जी ने मुकदमा कर दिया केवट ने रुपया दिया था चुकाया नहीं कहता दिय चुके अदालत में केवट को जाना पड़ा वही जज जो महात्मा हो गय थे उन्होंने कहा कि तुमने रुपया लिया था हाँ चुका दिया इसका प्रमार काग़ जजज सामने कहा ये तो कोई सबूत नहीं है इसमें कुछ लिखा ही नहीं है केवट सरह लाद में रो नहीं लगा लगुना दिय जाने मैं तो ये इसी को रसीत समझे था जज साब दयाल उफिर दाए कि तो रो मत तुमने जब सेड़ जी का रुपया बापिस दिया तब तुम्हारे सेड़ जी के बीच में कोई तीसरा था तो केवट की जो आदत थी जो सुभाव था उसी भाव से बोला सब्सक्त कहता हूँ जज साब सेड़ जी को जब मैंने रुपया बापिस दिया तो मेरे और सेड़ जी के बीच में सिवा रगुनाथ जी के और कोई नहीं था जज साब बने चाह तुम जाओ अगली तारीक पराना जज साब ने समझा कर रगुनाथ जी इनकी गाओं के रहने वाले सज्जन होंगे जज साब ने अपने खर्चे से रगुनाथ जी के नाम सम्न जारी कर दिया अब चपरासी पूरे गाओं में सम्न लिये गूमे उस गाओं में रगुनाथ जी नाम का कोई आदमी नहीं था चपरासी तो परेसान हो गया, एक ने कहा रगुनाद जी का मंदिर जरूँ ने, बोले वही बताओ गया चपरासी, पुजारी बहार बैठे थे चपरासी को देखा, क्या बात है सम्मंदिया, रगुनाद जी का मंदिर यही है, हाँ, लोई पुजारी जी समझ गये मनी मन सोचने लगे, कि जब भगवान ने मंगा ही लिया है, तो हम बापिस कायुक करें हस्ताप्षर पुजारी जी ने कर दी चपरासी समझा, यही रगुनाद जी हो पुजारी जी ने सम्मंद रगुनाद जी के चरणों में रख दिया और आँखों में आशु भर कर बोले प्रभु, आपको पोशा कई बार आई होगी, भोग लगाने के लिए तरह तरह के पदार थाये होंगे, आभुशन कई बार भगत लेकर आये होंगे, लेकिन सम्मंद पहली ही बार आया होगा, पर भगत जो ना करें से थोड़ा, प्रभ उस दीन का आपके अलावा कोई, वापके अलावा किसी को जानता ही नहीं केवर तो आपके यहाँ थ, केवर भगत जी का नाम, केवर भजी होगी जोट लिखा दिया, हमारे रगोनागी सदा हमारे साथ हैं थे, और केवर तो यही कहें, हरी बिन संकट कौन निवाद हरी बिन संकट कौन निवाद साधन हीन मलीन तीन मैं जाँ के ही के द्वादे या अनाथ की लाज आज रभुनात जिहाद तुम्हारे हरी बिन संकट कौन निवाद दिन दयान सुने जब ते तब ते मन में कचु ऐसी बसी है तेरों कहां और जाँ कहां बस तेरे ही नाम की फेंट कसी है तेरों ही आसरों एक मलूक नहीं प्रभुसों कोई और जसी है एहो मुरारी पुकारी कहूं अब मेरी हसी नहीं तेरी हसी है संकट कौन निवाद अरी बिन संकट कौन निवाद या अनात की लाज आज रगुनात जी हाथ तेहारे कहीं नहीं गया किसी को जानता है नहीं राम जी के अनाबा तारीक एक दिन पहले पुजारी जी बोले तुमा जी जाओ ताकि समय से पहुँच जाना अब रगुनात जी के मन की तो रगुनात जी जाना है केवट रगुनात जी के चरणों में प्रणाम करके चला गया दूसरे दिन सबेरे पुजारी जी बड़ी जल्दी जगे भगवान की आरती पुजा की नया वस्त्र पहनाया भोग लगाया उनको लग रहा था आज भगवान पहली बार बाहर जा रहे हैं कपड़े अच्छे पहनावें भोग रोने लगे फुजारी जी भाव की दुबाद प्रभो आपको जो पोसा का अच्छी लगए वही पहन कर जाना लेकिन जाना जरूर उसका कोई नहीं है आपके अलाव उधर केवट पहुंचा सेड़ जी पहुंच गए जजज साबर का केवट तुम्हारे गवाए रगुनाद जी कहा है केवट बोला हुजूर हैं कहीं होंगे भी तो सब जगा रहते है जजज फिर भी नहीं समझे चपरासी को आदेश दिया आवाज लगाओ चपरासी आवाज लगाने रगुनाद हाजिर है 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 हाजिर है ऐसे तीन नारे जो लगाए हैं तो क्या देखा एक बुढ़ा आदमी हाथ में लकड़ी पकड़े कबर जुकिय हाथ से इशारा कर रहा हाज रहें ऐसे तीन नारे जो लगाए हैं चाल लट पटी सी एक ब्रद की जुकी सी दे है दुपटी पटी सी सीस बांधे धर धाये हैं हाथ माह छड़ी पड़ी तुलसी की हिये माल माथे पर रोरी चारु चंदन चड़ाए हैं साहब के सामने बिनीत चपरासी साथ आज लगुनाथ जी गवाह बने आए भगवान गवाह बन कर आगे जज साहब ने देखा अगाज सेर जी चोंके की ये कौन है जज साहब ने का कि आप थे वहाँ रगुनाथ जी ने कहा केवट ने रुपया दिया है उसका प्रमान वुले इन्हों ने रसीद भी लिख ली थी सेर जी को यहीं रखा जाए इनके मकान में सामने वाली बैठट सामने वाली दीवाल में तीन आलमारी आएं बीच वाली आलमारी में बही रखी है बतीस नंबर की उसी में उरसीद अब तक सुरक्षित है सरवान तर्यामी भगवान से क्या चिप सकता सिपाई गजे गए बही मिल गई रसीद मिल गई सेठ जी को दंडित होना पड़ा केवट बाइजित भरी हुआ रखुनाज जी तो गाइब हो गए पहले काम तो होई गया था अब जजज सहाब ने सोचा कि इतने दिन हो गए फैसला सुनाते पर ऐसा गवाह आज तक नहीं मिला तो केवट से अकिले में पूछने लगे केवट ये रखुनाज जी कहां रहते हैं केवट बोला हुजूर जहां हम रहते हैं तो तुम कहां रहते हो बोले जहां रखुनाज जी रहते हैं जज सहाब बोले हम समझे नहीं तुम लोग एक ही जगें एक ही गाओं के रहने वाले हो केवट बोला हाँ हुजूर आपको कैसे समझा है तो पढ़े लिखे हो पढ़े लिखों को समझाना बहुत कठिन है भक्ती की बात भगवान की बात ज़र साहब बोले तो ये हैं कौन केवड बोला हुजूर ही है वो है जिनका मंदिर है तो बोले इन्होंने मंदिर बनवाया है देखने से तो नहीं लग रहे थे कि ये कोई इतने बड़े संपन आदमी होंगे जिनका मंदिर बनवाया है पुजारी भी नहीं लग रहे थे पता नहीं केवड बोला हुजूर ये वही हैं जो मंदिर में बैठे हुए हैं अब तो जजज साहब ने चपरासी को बुलाए चपरासी कांप ने लगा हुजूर ये वो आदमी नहीं था जिसने हस्ताक्षर किये थे अब जो गाओं में पता लगाया तो जजज साहब भाव बहबल हो गए अपने कमरे पर आये बंगले पर रोने लगे लोगों ने का रोने का कारण क्या जज साहब रोते हुए बोले शिवसारद नारद सेस गने सहु के नहीं ध्यान में आते रहे सोई आज बिनीत अदालत में किवटा के गवाह कहाते रहे अरे तो इसमें रोने की क्या बात खुश होना चाहिए कि दर्शन हो गया और चले गए तो भी तो जाते ही जैसा बोले सुख धोके हूँ दर्श दिये को भयो दुख नाहिन जो तज जाते रहे फिर रो क्यों रहे हो बड़ी भाव भरी बात कही जज साब बोले आज मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कौन सी कुरसी पर बना जज बैठा रहा जगदीश खड़े समझाते हैं कौन सी पर जज बना बैठा रहा और जिनकी अदालत में सबको पस्थित होना पड़ता में भगवान खड़े खड़े गवाही देते रहें ऐसा वैराग हुआ उसी दिन पद से इस्तिफा दे दिया ब्रंदावन आगे साधु जीवन मिताया अक्सर खड़े रहते थे कहते थे भगवान खड़े रह में बैठा रहता तो खड़े ही रहना अच्छा है मंदिर में जाते तो अंदर नहीं जाते बाहर से ही दर्वाजी की धूल सीर पर चड़ा लेते कोई कहता क्यों अंदर क्यों नहीं जाते तो कहते कि मैं उन्हें मुह दिखाने लायक नहीं हूँ मुझसे जो अप्रहाद हुआ हुआ यह भाव केवट के कारण भगवान गवाह बने क्या था केवट में सबके ममता ताग भटोरी ममपद मनही बांध बर डोरी अस सज्जन मम उरबस कैसे लोभी हिरदय बसे धन जैसे यह सज्जन की दूसरी परिवाशा